पुराणों में स्वास्तिक को अविनाशी भ्रह्म की संख्या दी गई है इसे धन की देवी नचिमी यानि शिरी का प्रतीक भी माना गया है इसलिए यदि आप स्वास्तिक से जुड़े इन उपायों को अपनाएंगे तो घर में हमेशा प्रक्कत और पाजविटी रहेगे मल अच्मी को करें प्रसंद घर के बाहर रंगोली के साथ कुमकुम सिंदूर या रंगोली से बनाया गया स्वास्तिक मंगल कारी होता है इसे बनाने से देवी और देवता घर में परवेश करते हैं एक सुपारी पर कलावा डेलीश के दोनों और स्वास्तिक बनाकर पूजा करें स्वास्तिक के उपर चावल की एक धेरी बनाएं और एक-एक सुपारी पर कलावा बानकर उसको देरी के उपर रख दें इस उपाय से धनलाब होगा हल्दी का स्वास्तिक इशान यानी उत्तर पूर्व में उत्तर दिशा की दिवार पर हल्दी का स्वास्तिक बनाने से घर में सुक और शांती बनी रहती है गुड़का ये उपाये बैपार नहीं बढ़ रहा है तो साथ गुरुवार तक उत्तर पूर्वी कोने को गंगा जन से दोकर वह हल्दी से स्वास्तिक बनाएं और उसकी पूजा करें इसके बाद गुड़का भोग लगाएं धन्यवाद मेरे चनल को सब्सक्राइब जरूर करें